दोस्तों इसले वीडियो में हमने देखा था किसी भी नंबर को 9, 99,999, ये कितने भी 9 से कैसे multiply किया जाता है अब हम इसी के कुछ special cases देखेंगे जहाँ पर multiplicant digits जो हैं वो जादा होते हैं और multiplier digits कम होते हैं चलिए हम एक example के थुरू आगे बढ़ते हैं माल लीजे हमारे पास एक number है 376 इसको हमें multiply करना है 99 से यहाँ पर special case क्या है कि यहाँ दो 9 है और यहाँ पर 10 digits है तो इस case में हमें क्या करना है जितने 9 है उतने parts हमें यहाँ से लेना है यहाँ पर 2 9 है तो हम यह इधर के 2 digits ले लेंगे और इसको हम 2 parts में divide कर देंगे ठीक है तो इधर 99 यानि 2 digits इधर 76 यानि 2 digits अब यह हमारा left part हो गया और यह वाला right part हो गया अब हम answer भी 2 parts में निकालेंगे तो पहले हम left part निकालते हैं left part निकालने के लिए हमें क्या करना है इस 3 में हम 1 जोड़ देना है क्या करना है हमें plus 1 करना है तो plus 1 करने के बाद क्या हो जाएगा यह 4 हो जाएगा और इस 4 को हमें 376 में से minus करना है तो कितना हो जाएगा 376 में स अगर हम 4 को minus करेंगे तो हो जाएगा 372 तो यह जो है हमारा left part हो गया अब हम right part निकालेंगे right part निकालने का सबसे आसान तरीका है कि जो हमारा इधर का right part है इसका हम compliment निकालेंगे compliment निकालना हमने अपने पिछली वीडियो में सीखा था वही तरीका हम use करेंगे पहले number को 10 में से minus करेंगे और बाकी के number को 9 में से तो इस 6 को हम 10 में से minus करेंगे तो 4 आ जाएगा और इस 7 को हम 9 में से minus करेंगे तो 2 आ जाएगा तो हमारा answer हो जाएगा 37224 चलिए एक number और लेते हैं 4277 इसको multiply करते हैं ट्रिपल 9 से चलिए पहले इस number को हम divide करते हैं क्योंकि यहाँ पर 39 है तो हम इस तरीके से इसको divide कर देंगे अब आगे बढ़ेंगे इस 4 में हम plus 1 कर देंगे तो क्या हो जाएगा plus 1 करने के बाद यह 5 हो जाएगा इस 5 को हम इस पूरे number में से minus करेंगे तो क्या हो जाएगा 4, 2, 7 और यह 5 इदर से minus हो जाएगा तो क्या बचेगा हमारे पास 2 ठीक है तो यह हमारा left part आगया अब हम right part की तरफ आगे बढ़ेंगे तो यह जो number हमारे पास बचा है 277 इसका हम compliment निकालेंगे compliment निकालने का वही तरीका आप last वाले number को 10 में से minus करेंगे बाकी को हम 9 में से तो क्या होगा 10 में से अगर आप 7 minus करेंगे तो 3 हो जाएगा 9 में से 7 minus करेंगे तो 2 हो जाएगा और 9 में से 2 minus करेंगे तो 7 हो जाएगा तो हमारा answer क्या आजाएगा 4, 2, 7, 2, 7, 2, 3 तो काफी आसान तरीका है चुटकियों में आप कर सकते हैं यहां पर कितने भी नाइन हो 99 हो ट्रिपल नाइन हो वो सा हो आप कर सकते हैं